Hello everyone, welcome to my channel Toronto Diaries. अगर आप कनाडा में वर्क परमिट पर काम करते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि अब आप अपने स्पाउस को spousal open work permit पर कनाडा में बुला सकते हैं। अब कनाडा गवर्नमेंट ने स्किल्स लेवल वेव ऑफ कर दिया है, तो अगर आप एनओसी कोड सी या डी, और अगर हम टीयर सिस्टम की बात करते हैं तो अगर आप टीयर सिस्टम फोर या फाइव में आते हैं जो कि सेमी स्किल्ड या ट्रेड वर्कर होता है, इन दैट केस ऑल्सो आप spousal open work permit apply कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये टॉपिक इंटरेस्टिंग लग रहा है तो बने रहिए इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Let's get started. So December second twenty twenty two को कनाडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर सीन फ्रेज़र ने ये अनाउंस किया था कि अब वर्क परमिट पर, जो कि आपका Post Graduate Work Permit है, या अगर आपने LMIA के थ्रू अप्लाई किया है जो आपका टेम्परेरी फॉरेन वर्कर आता है, और या फिर अगर आप International Mobility Program के अंतर्गत कनाडा पे वर्क परमिट में काम कर रहे हैं, तो अब इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका स्किल लेवल क्या है और आप spousal open work permit apply कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं स्किल लेवल की। सो, पहले क्या होता था, जो आपके हाई स्किल ऑक्यूपेशन होते थे, जो आपके नॉक कोड ज़ीरो ए बी या फिर टीयर बेस्ड सिस्टम में ज़ीरो वन टू थ्री में आते थे, जो होते था या तो आप मैनेजमेंट ऑक्यूपेशन में हैं या आप प्रोफेशनल हैं, जैसे कि डॉक्टर हो गया, सॉलिसिटर हो गया, इंजीनियर्स हो गया, या फिर आप टेक्नीशियन हैं, सुपरवाइज़र है। तो अगर आप इस किसी रोल में काम करते हैं तो आप अपने स्पाउस का visa spousal open work permit पर लगा सकते हैं। बट अगर आप सेमी स्किल्ड या ट्रेड वर्कर हैं, जो आपका एनओसी कोड सी या डी आता है और या आपका वो टीयर सिस्टम के अकॉर्डिंगली फोर या फाइव आता है, इन दैट केस आप spousal open work permit नहीं अप्लाई कर सकते थे। तो बहुत सारे हमारे दोस्त ऐसे थे जो अपने स्पाउसेस को अपनी होम कंट्री में छोड़ते थे या वो उनको बीच में विजिटर वीज़ा पे बुलाते थे। तो उनके लिए अब ये बहुत बड़ी न्यूज़ है कि अब वो अपने स्पाउसेस को कनाडा में बुला सकते हैं। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि ये किस किस के लिए एप्लीकेबल होता है। सो, आप इसमें अपने स्पाउस को बुला सकते हैं, आप इसमें अपने डिपेंडेंट चिल्ड्रन को बुला सकते हैं। As per Canadian government dependent children की डेफिनेशन है कि या तो आपका जो बेबी है वो बाईस साल से छोटी एज का होना चाहिए, और अगर वो बाईस साल से बड़ा है सो इन दैट केस वो आप पे फाइनेंशियली डिपेंडेंट होना चाहिए। सो, इसके लिए अगर आपको कोई और डिटेल चाहिए तो आप अपने इमिग्रेशन कंसल्टेंट या लॉयर को कंसल्ट कर सकते हैं कि आप कैसे उनका वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट नहीं हूँ। सो मैं आपको सिर्फ एक एज अ फ्रेंड एडवाइस कर रहा हूँ कि क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं। सो, अगर आपने फ़ाइल किसी कंसल्टेंट या लॉयर के थ्रू लगाई है तो आप उनको कंसल्ट कर सकते हैं।
अब हम बात करेंगे कि ये कैसे इंप्लीमेंट होगा। तो ये फेज़ बाय फेज़ इंप्लीमेंट किया जाएगा। सो फेज़ वन जो कि जनवरी 2023 से इम्प्लीमेंट होने वाला है, उसमें आपकी High Wage Streams आएंगी। सो High Wage Streams क्या होता है कि जो अगर आपकी लेट्स से कि आप एक जॉब के बारे में बात करते हैं, लेट्स से कि आप एक टिम हॉर्टन्स में या किसी ग्रॉसरी स्टोर में काम करते हैं और वहाँ की जो एवरेज वेज है, जो पूरे प्रोविंस की एवरेज वेज है, वो आपकी ट्वेंटी फोर डॉलर्स आती है। तो अगर आपको ट्वेंटी फोर डॉलर से ज़्यादा आपको मिल रहे हैं, जैसे आपको ट्वेंटी फाइव या थर्टी डॉलर्स मिल रहे हैं, सो उसमें आप High Wage Stream में आ जाएंगे, और अगर आपको उससे कम मिल रहा है तो उसमें आप लो वेज स्ट्रीम में आ जाएंगे। सो अगर आप High Wage Stream में आते हैं सो आप फेज़ वन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और अगर आप लो वेज स्ट्रीम में आते हैं तो आपको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट अनाउंसमेंट का, जिसमें वो अनाउंसमेंट करेंगे कि फेज़ टू कब एप्लीकेबल होगा, जिसमें आपका लो वेज स्ट्रीम आता है। और उसके बाद जो आपका फेज़ थ्री है उसमें जैसे आपके एग्रीकल्चर वर्कर हो गए वो सारे इंप्लीमेंट हो गए। बट अभी उन्होंने ये कहा है कि फ़ेज़ टू और फेज़ थ्री में वो अभी प्रोविंसेस से डिस्कस करेंगे। सो कितना टाइम लगेगा अभी इसका कोई आइडिया नहीं है। सो आपको उनके अनाउंसमेंट्स को फॉलो करना पड़ेगा, आपको अपने इमिग्रेशन लॉयर या कंसल्टेंट से बात करनी पड़ेगी कि आप इस फेज़ में एप्लीकेबल हैं भी या नहीं, और या जो आपकी सैलरी है वो High Wage Stream में आती है या नहीं आती है। But on a shorter side अब स्किल लेवल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब आप N O C code zero A में काम करते हैं या आप N O C code C या डी में काम करते हैं, और जो आपका टीयर बेस्ड सिस्टम में zero one two three four five में है, तो किसी भी आप स्किल लेवल पे काम करते हैं, अब आप अपना spousal open work permit file कर सकते हैं। और अगर आपको ये टीयर सिस्टम और एन ओ सी कोड समझना है तो मैं आपको लिए लिंक देता हूँ, तो आप ये मेरा वीडियो देख सकते हैं जो आपको ऊपर राइट साइड पे दिखेगा। So go and watch that video, जिससे आपको टीयर सिस्टम समझ में आएगा। सो थैंक यू गाइस, इस वीडियो में मैं आपको इतना ही बताना चाहता था। अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट पसंद आया होगा so please like the video, share it with your friends and family and have a good time. Bye bye.